नमस्कार दोस्तों, haryana gk सीरीज में मैं Chanderhash एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि मेरा पूरा परिवार अच्छा होगा और जो भी हमारे दर्शक हैं उनके सारे परिवार वाले खुश होंगे और बेहतरीन तरीके से हमारे दर्शक आने वाले एग्जाम्स की तैयारी भी कर रहे होंगे। प्यारे साथियों, आपकी उसी तैयारी को और बेहतरीन बनाने के लिए HSSC की सबसे शानदार तैयारी करने के लिए मैं Chanderhash haryana gk में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और प्यारे साथियों, आज की वीडियो बड़ी शानदार होने वाली है, आज की वीडियो बड़ी ज़बरदस्त होने वाली है, क्योंकि इसके अंदर हम बहुत ही शानदार टॉपिक पढ़ेंगे, बहुत ही शानदार टॉपिक के बारे में जिक्र करेंगे। आप वीडियो पर अंत तक बने रहना और हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे, यदि हमारे द्वारा दिए गए वर्ड या जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर भी करना दोस्तों, शेयर भी करना। तो प्यारे साथियों, एक बात मैं आपसे बता देता हूं, आज हम इस वीडियो के अंदर हरियाणा के जो डिस्ट्रिक्ट है ना, डिस्ट्रिक्ट, उनके बारे में पढ़ेंगे। कौन सा डिस्ट्रिक्ट कब बना था और कौन सा डिस्ट्रिक्ट किससे अलग होके बना था, उस डिस्ट्रिक्ट का उपनाम क्या-क्या है और उस डिस्ट्रिक्ट के पुराने नाम क्या-क्या है, सारी चीजें आज मैं खोल के रख दूंगा आपके सामने। बस मेरे साथ में बने रहना, क्योंकि ऐसे वर्ड आज हम पढ़ेंगे, ऐसी चीजें आज हम पढ़ेंगे जिसमें कुछ चीजें तो आपने सुन भी नहीं रखी होगी, ऐसी चीजें आज हम इस वीडियो के अंदर पढ़ेंगे। तो देखें, चले स्टार्ट करते हैं। आज का अपना जो टॉपिक है ना दोस्तों, विशेष रूप से जो आज का अपना टॉपिक है उसमें हम हरियाणा के जो जिलों का गठन है, हरियाणा के जिलों का गठन, उन जिलों के गठन के बारे में अध्ययन करेंगे। हरियाणा के जिलों के गठन के बारे में हम पढ़ेंगे, ध्यान रखना। तो जिलों का गठन यदि जिक्र किया जाए जिलों के गठन का, तो प्यारे साथियों जिलों का गठन उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था, यहां से पॉइंट नोट करना आपने, उन्नीस सौ सैंतालीस में, नाइनटीन फोर्टी सेवन की घटना, उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था दोस्तों, उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था, उस समय हरियाणा के अंदर सिर्फ और सिर्फ कितने जिले हुआ करते थे? पांच जिले हुआ करते थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था, उस समय अपने पास में अपने हरियाणा के अंदर जिलों की संख्या पांच हुआ करती थी। इसमें एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम महेंद्रगढ़ है। ये महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट कब बना था, तो आप बता देना दोस्तों, ये महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट कब बना था? उन्नीस सौ अड़तालीस में। और अपने पास में एक डिस्ट्रिक्ट पड़ता है जिसका नाम है जींद, और ये जींद डिस्ट्रिक्ट कब बना था, तो दोस्तों जब हरियाणा बना था ना, उसी समय जींद डिस्ट्रिक्ट बना था एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो अपने पास में जिलों की संख्या पांच थी। छठा जिला महेंद्रगढ़ बना था, उन्नीस सौ अड़तालीस में बना था, और सातवां जिला जब हरियाणा बना ना, उसी समय एक जिला बना था जींद। तो प्यारे साथियों, हरियाणा बनता है 1 नवंबर 1966 में। बहुत शानदार वीडियो आज की, इस वीडियो को आप अंत तक देखना, बहुत ही जबरदस्त वीडियो है, बहुत ही जबरदस्त है। 1 नवंबर 1966 को दोस्तों बनता है अपने पास में हरियाणा। और जब हरियाणा बना था उस समय अपने पास में जिलों की संख्या कितनी हुआ करती थी? तो दोस्तों उस समय अपने पास में जिलों की संख्या 7 हुआ करती थी। 1 नवंबर 1966 में हरियाणा बना और जब हरियाणा बना था प्यारे साथियों उस समय अपने पास में जिलों की संख्या कितनी हुआ करती थी? 7 हुआ करती थी, जिसमें आप एक ट्रिक के नाम से याद रखेंगे, राम जी ही, राम जी ही जी के पढ़ाएंगे, राम जी ही जी के पढ़ाएंगे, इस ट्रिक के नाम से याद रखिएगा, राम जी ही जी के पढ़ाएंगे। आर से क्या बनाओगे दोस्तों? रोहतक। आर से क्या बनाओगे? रोहतक। ए से क्या बनाओगे दोस्तों? अंबाला, रोहतक अंबाला। एम से क्या बनाओगे दोस्तों? महेंद्रगढ़, महेंद्रगढ़। जी से क्या बनाओगे दोस्तों? जींद। ही से क्या बनाओगे दोस्तों? हिसार। जी से क्या बनाओगे दोस्तों? गुरुग्राम, गुरुग्राम। और के से क्या बनाओगे दोस्तों? करनाल। बहुत शानदार तरीके से पढ़ेंगे दोस्तों, मजा आ जाएगा। जब हरियाणा बना था उस समय ये 7 जिले थे, रोहतक, अंबाला, महेंद्रगढ़, जींद, हिसार, गुरुग्राम, करनाल। रोहतक, अंबाला, महेंद्रगढ़, रोहतक, अंबाला, महेंद्रगढ़, जींद, हिसार, गुरुग्राम, करनाल। लेकिन प्यारे साथियों, हमने तो डिस्ट्रिक्टों के उपनाम का जिक्र भी किया है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट को किस नाम से जाना जाता है, कौन से डिस्ट्रिक्ट का नामकरण किसके नाम पर हुआ है। तो प्यारे साथियों ध्यान रखिएगा, 1 नवंबर 1966 में, 1 नवंबर 1966 में जब गठन होता है हरियाणा का तो 7 जिले थे। फर्स्ट जिला रोहतक, तारावती के पुत्र रोहितास के नाम पे, तारावती के पुत्र रोहितास के नाम पर जो शहर बसा है वो रोहतक है। हरियाणा की राजनीति की राजधानी रोहतक को कहते हैं, हरियाणा का मन रोहतक को कहते हैं। हरियाणा की राजनीति की राजधानी रोहतक को कहा जाता है, हरियाणा का मन रोहतक को कहा जाता है। उसके बाद में दोस्तों नाम आता है अंबाला। चौदहवीं शताब्दी में, चौदहवीं शताब्दी में अंबा राजपूत के नाम पर, चौदहवीं शताब्दी में अंबा राजपूत के नाम पर जो शहर बसाया गया है वो अंबाला है। चौदहवीं शताब्दी में माता अंबा, माता अंबालिका और माता अंबिका की याद में जो शहर बसा है, चौदहवीं शताब्दी में माता अंबा, माता अंबालिका और माता अंबिका की याद में जो शहर बसाया गया है वो दोस्तों अंबाला है। उसके बाद में नाम आता अपने पास में महेंद्रगढ़, पटियाला। जो अंबाला है ना, इसका उपनाम का जिक्र किया जाए तो इसे साइंस सिटी के नाम से भी जानते हैं, साइंस सिटी के नाम से जानते हैं, मिक्सी सिटी के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में नाम आता है एम से महेंद्रगढ़। भाई एक शहर पड़ता है पंजाब के अंदर पटियाला, उस पटियाला का एक राजा था नरेंद्र और उसका बेटा था महेंद्र। पटियाला के राजा नरेंद्र के बेटे महेंद्र की याद में जो शहर बसा है वो महेंद्रगढ़ है। पटियाला के राजा नरेंद्र के बेटे महेंद्र की याद में जो शहर बसाया गया था वो महेंद्रगढ़, जिसका पुराना नाम कानोड़ है और कानोड़ का किला तात्या टोपे ने बनवाया था। महेंद्रगढ़ के उपनाम का जिक्र किया जाए, इसके निकनेम का जिक्र किया जाए कि अन्य किस किस नाम से जाना जाता है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, खनिजों के संग्रहालय के नाम से। खनिजों का संग्रहालय पूरे हरियाणा के अंदर सबसे ज्यादा जो मिनरल्स मिलते हैं, पूरे हरियाणा में सबसे ज्यादा जो खनिज मिलते हैं वो खनिज कहां पर मिलते हैं, तो आप बताएंगे महेंद्रगढ़ के अंदर मिलते हैं। खनिजों के संग्रहालय के नाम से भी किसे जानते हैं, महेंद्रगढ़ को जानते हैं। उसके बाद में दोस्तों नाम आता अपने पास में जींद, हार्ट ऑफ हरियाणा के नाम से भी जानते हैं। हार्ट ऑफ हरियाणा के नाम से भी किसे जानते हैं, जींद को। भाई जींद को हरियाणा का हृदय क्यों कहा जाता है? क्योंकि जींद के साथ में हरियाणा के सात जिले लगते हैं। हरियाणा के सबसे ज्यादा जिले, हरियाणा के सबसे ज्यादा जिले कौन से जिले के साथ में अपनी सीमा रेखा बनाते हैं, तो दोस्तों आप बता देना जींद जिले के साथ में। ये एक महाभारत कालीन नगर है, जींद है ना जींद, ये एक महाभारत कालीन नगर है। और महाभारत काल में जो पांडव हुआ करते थे ना, पांडव, इन्होंने अपनी विजय के उपलक्ष्य में, महाभारत काल में पांडवों ने अपनी जीत के उपलक्ष्य में एक मंदिर बनवाया था जिसका नाम था जयंती देवी मंदिर। और उसी जयंती देवी मंदिर के पास में पांडवों ने एक नगर बसाया था, वो नगर जो जयंती देवी नगर के नाम से जाना जाता था। लेकिन आज ये जयंती देवी नगर जो बिगड़कर जींद हो गया। तो ध्यान रखिएगा, पुराना नाम जयंती देवी नगर है, एक महाभारत कालीन नगर है। और ये जो जींद है जिसे हार्ट ऑफ हरियाणा के नाम से भी जानते हैं, इसके साथ में कितने जिले लगते हैं, सात जिले लगते हैं। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में नाम आता है हिसार का। ये हिसार फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ चौवन में बसाया था। हिसार जो है ना, हिसार, ये फिरोज शाह तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ चौवन में बसाया था। इस हिसार का पुराना नाम क्या है, तो दोस्तों आप बताएंगे इस हिसार का पुराना नाम इसुयार है। और ये जो हिसार है दोस्तों, ये हिसार जिसका उपनाम का जिक्र किया जाए, दूसरे नेम देखें तो सटील सिटी के नाम से जानते हैं, लोहो नगरी के नाम से, सटील सिटी के नाम से, इस्पात नगरी के नाम से हरियाणा के किस शहर को जाना जाता है, तो आप बताएंगे दोस्तों हिसार को जाना जाता है। उसके बाद में अपने पास में नाम आता है गुरुग्राम। दोस्तों साइबर सिटी के नाम से, मेडी सिटी के नाम से, मिलीनियर सिटी के नाम से, cyber city, Medi city, millionaire city, solar city के नाम से किसे जानते हैं, तो आप बताएंगे गुरुग्राम को। गुरु द्रोणाचार्य के नाम पर, गुरु द्रोणाचार्य के नाम पर जो शहर बसा है ना, गुरु द्रोणाचार्य के नाम पर जो शहर बसा है वो गुरुग्राम है। गुरु द्रोणाचार्य ने महाभारत टाइम पीरियड के दौरान, महाभारत काल के दौरान कौरवों और पांडवों को जो शिक्षा दी थी ना, वो गुरुग्राम के अंदर ही दी थी। ध्यान रखिएगा ये चीजें। उसके बाद में हरियाणा की आर्थिक राजधानी, हरियाणा की आर्थिक राजधानी के नाम से भी जानते हैं गुरुग्राम को। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में नाम आता है करनाल, सीएम सिटी के नाम से, सीएम सिटी के नाम से जानते हैं करनाल को। धान का कटोरा कहते हैं करनाल को, हरियाणा का पेरिस कहते हैं करनाल को। सीएम सिटी धान का कटोरा, हरियाणा का पेरिस, और शूज सिटी के नाम से, शूज सिटी के नाम से जानते हैं करनाल को। हरियाणा का पहला शहर जो सुव्यवस्थित तरीके से बसाया गया था वो करनाल है, जिसके कारण ही इसे हरियाणा का पेरिस कहा जाता है। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। एक राजा कर्ण हुआ करते थे महाभारत काल में, जिसे दानवीर कर्ण के नाम से जाना जाता है। उस दानवीर कर्ण अथवा राजा कर्ण के नाम पर जो शहर बसाया गया था वही शहर करनाल है। राजा कर्ण अथवा दानवीर कर्ण के नाम पर जो शहर बसाया गया था ना, वही शहर दोस्तों किस नाम से जाना जाता है? तो करनाल के नाम से जाना जाता है, जिसका पुराना नाम क्या है? कर्णलय। कर्णलय जिसका पुराना नाम है। तो प्यारे साथियों, जब हरियाणा बना था 1 नवंबर 1966 में, तो इस समय जिले कितने थे? 7। अब 7 जिले हैं तो 7 के साथ तो बराबर हो ही नहीं सकते। सबसे बड़ा जिला कौन सा था? तो आप बता देना हिसार सबसे बड़ा जिला था। और इस समय सबसे छोटा जिला कौन सा हुआ करता था? तो आप बता देना दोस्तों जींद जिला हुआ करता था, सबसे छोटा जींद। जब हरियाणा बना 1 नवंबर 1966 को, तो सबसे बड़ा जिला हिसार और सबसे छोटा जिला कौन सा होता था दोस्तों? जींद। लेकिन प्यारे साथियों, हरियाणा के ऐसे जिले, हरियाणा के ऐसे जिले जो 1966 से, जिनका 1966 से आज तक कोई भी विभाजन नहीं हुआ है, मतलब उनसे टूटकर कोई भी जिला नहीं बना है, उनसे अलग होकर कोई भी जिला नहीं बना है। तो एक जिला ऐसा है महेंद्रगढ़, जिसका कोई भी विभाजन नहीं हुआ है 1966 के बाद, और एक जिला अपने पास में है दोस्तों जींद। जींद और महेंद्रगढ़ का एक बार भी विभाजन नहीं हुआ है, एक बार भी विभाजन नहीं हुआ है। और जो बाकी के जो जिले बने हैं ना, वो महेंद्रगढ़ और जींद को छोड़कर और सारे डिस्ट्रिक्टों से अलग होकर बने हैं। लेकिन महेंद्रगढ़ और जींद जैसा 1966 में थे, आज भी लगभग वैसे ही हैं, क्योंकि इनका एक बार भी विभाजन नहीं हुआ है। तो प्यारे साथियों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करें और आप अपने दोस्तों से बोले कि वो मेरे साथ में आए, मेरे साथ में स्पेशल बैच को ज्वाइन करें और बहुत ज़बरदस्त तरीके से तैयारी करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, एक बार इन चीज़ों को मैं साफ कर देता हूं। उसके बाद में दोस्तों ये 7 जिले बन गए। कभी भी आज तक एग्जाम में ये नहीं पूछा गया कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां जिला कौन सा बना था, क्योंकि ये चीज किसी को मालूम नहीं है, क्योंकि एक साथ ही बने थे सारे जिले 1 नवंबर 1966 को। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में एक डिस्ट्रिक्ट आता है जिसका नाम क्या है? भिवानी। भिवानी जिसका नाम है। और अपने पास में एक डिस्ट्रिक्ट आता है जिसका नाम है सोनीपत। भिवानी और सोनीपत दोनों जिले साथ बने थे। तो और कब बने थे दोस्तों? 22 दिसंबर 1972 में भिवानी और सोनीपत दोनों जिले एक साथ बने थे, ये ध्यान रखिएगा।
तो सात जिले साथ बने थे, फिर आठवां और नौवां साथ बन गया, तो नौ जिलों तक आपसे कोई कुछ नहीं पूछेगा कि कौन सा जिला कब बना था, नहीं पूछे जाएंगे कभी भी जिंदगी में, ध्यान रखिएगा। ठाकुर नीम, एक ठाकुर नीम हुआ करता था, ठाकुर नीम, उसकी पत्नी थी एक भानी, और उसी के नाम पर एक शहर बसाया गया था जिसको हम भानी ग्राम के नाम से भी जानते थे। लेकिन दोस्तों ये भानी ग्राम आज बिगड़कर क्या हो गया, तो आप बताएंगे भिवानी। ठाकुर नीम की पत्नी भानी के नाम पर जो शहर बसाया गया था वो शहर भिवानी था, भानी ग्राम था, और आज वो भानी ग्राम बिगड़ के क्या हो गया, भिवानी। बॉक्सिंग का पावर हाउस कहते हैं भिवानी को, मिनी क्यूबा के नाम से जानते हैं भिवानी को, the city of war heroes के नाम से जानते हैं भिवानी को। और मंदिरों की अधिकता होने के कारण, मंदिरों की अधिकता होने के कारण इसे हरियाणा की काशी भी कहा जाता है। हरियाणा की काशी के नाम से जानते हैं किसको, भिवानी को। उसके बाद में बाबा सरवण के नाम पर बसाया गया शहर, बाबा सरवण के नाम पर बसाया गया शहर कौन सा है, सोनीपत। लेकिन ये सोनीपत एक महाभारत कालीन नगर है जिसका महाभारत काल में जिसका नाम क्या हुआ करता था, सोनप्रस्थ। सोनीपत एक महाभारत कालीन नगर है जिसका महाभारत काल में नाम हुआ करता था सोनप्रस्थ, दिल्ली का इंद्रप्रस्थ और पानीपत का पानप्रस्थ। ध्यान रखिएगा प्यारे साथियों, बाबा सरवण के नाम पर जो शहर बसा है वो कौन सा है, तो आप बता देना सोनीपत है। और ये सोनीपत जो एक महाभारत कालीन गांव है और जिसको प्राचीन समय में किस नाम से जानते थे, सोनप्रस्थ के नाम से जानते थे। हरियाणा में सोने का शहर, हरियाणा में सोने का शहर किसे कहते हैं, तो आप बताएंगे सोनीपत को सोने का शहर कहते हैं। प्यारे साथियों हरियाणा के अंदर सोने का शहर किसे कहते हैं, सोनीपत को। और प्यारे साथियों हरियाणा में एजुकेशन सिटी के नाम से, हरियाणा के अंदर दोस्तों एजुकेशन सिटी के नाम से किसे जानते हैं, तो एजुकेशन सिटी के नाम से भी किसे जानते हैं, सोनीपत को जानते हैं। एजुकेशन सिटी सोनीपत, सोने का शहर कौन सा है, तो आप बताएंगे सोनीपत है। उसके बाद में क्वेश्चन आता है कि ये भिवानी कौन से डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना है, तो आप बताएंगे हिसार से अलग होकर बना है, हिसार से। और प्यारे साथियों ये सोनीपत किससे अलग होकर बना है, तो आप बता देना रोहतक से अलग होके बना है, रोहतक से अलग होके बना है सोनीपत। ध्यान रखिएगा, बहुत शानदार क्वेश्चन है। उसके बाद में अपने पास में नाम आता है दोस्तों कुरुक्षेत्र। राजा कुरु के नाम पर, राजा कुरु के नाम पर जो शहर बसाया गया था वो शहर कौन सा है, तो आप बताएंगे कुरुक्षेत्र है। ठीक है दोस्तों, अपने पास में अब नाम आता है कुरुक्षेत्र। राजा कुरु के नाम पर जो शहर बसा है, राजा कुरु के नाम पर जो शहर बसा है वो कुरुक्षेत्र है। हरियाणा में धर्म नगरी के नाम से किसे जानते हैं, तो आप बताएंगे धर्म नगरी के नाम से कुरुक्षेत्र को जानते हैं, धर्म नगरी के नाम से।
हरियाणा में 360 धार्मिक स्थल, हरियाणा में 360 धार्मिक स्थल कहाँ हैं? तो कुरुक्षेत्र में। 360 बावड़िया कहाँ हैं दोस्तों? पिंजौर पंचकुला में। और बावड़ियों व तालाबों का नगर किसे कहते हैं? तो आप बता देना नारनौल को कहते हैं, नारनौल को। लेकिन प्यारे साथियों, कुरुक्षेत्र जो राजा कुरु के नाम पर बसा है, जिसे धर्म नगरी के नाम से जानते हैं, ये कुरुक्षेत्र कब बना था? 23 जनवरी 1973 के अंदर। 23 जनवरी 1973 के अंदर कुरुक्षेत्र बनता है। हरियाणा का कौन सा जिला बना था? दसवां जिला बना था। और ये कुरुक्षेत्र दोस्तों किससे अलग होके बना था? तो आप बता देना करनाल से अलग होके बना था कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र जो 23 जनवरी 1973 में बना था, ये कुरुक्षेत्र किससे अलग होके बना था? तो दोस्तों आप बता देना करनाल से अलग होके बना था। उसके बाद में, उसके बाद में अपने पास में नाम आता है सिरसा। सिरसा, ये सिरसा जो भाई साहब कब बना था? 26 अगस्त 1975 के अंदर सिरसा बना था। 26 अगस्त 1975 में। ऐसा बताया जाता है कि सिरसा की स्थापना राजा सारस ने, राजा सारस ने तेरह सौ सत्तावन में की थी। उस समय इसका नाम सिरसिका अथवा सिरसुती था, जिसका वर्णन पाणिनि ऋषि द्वारा रचित पुस्तक अष्टाध्यायी में मिलता है। तो सिरसा जो बना है वो 26 अगस्त 1975 में बना है दोस्तों। 26 अगस्त 1975 में एक डिस्ट्रिक्ट बना जिसका नाम सिरसा है, जो हरियाणा का 11वां जिला हुआ करता था, जो हरियाणा का 11वां जिला था, जिसकी स्थापना राजा सारस ने की थी। हरियाणा का सबसे प्राचीन नगर देखें तो हरियाणा का सबसे प्राचीन नगर भी सिरसा को ही बताया जाता है कि हरियाणा का सबसे प्राचीन नगर सिरसा है। और ये सिरसा जो कब बना था? 26 अगस्त 1975 में हरियाणा का 11वां जिला बना था। लेकिन ये सिरसा जिसका उपनाम क्या है, तो सिरसा का नाम है, उपनाम है डेरों की भूमि, संतों की नगरी, सरस्वती नगर के नाम से, वन नगरी के नाम से किसे जानते हैं? सिरसा को जानते हैं। और दोस्तों ये सिरसा किससे अलग होके बना था? तो आप बताएंगे हिसार से अलग होके बना था, हिसार से। उसके बाद में प्यारे साथियों, प्यारे दोस्तों, अपने पास में नाम आता है कौन से डिस्ट्रिक्ट का? फरीदाबाद का। ये फरीदाबाद दोस्तों कब बनता है? 2 अगस्त 1979 के अंदर, उन्नीस सौ उनासी के अंदर। 2 अगस्त उन्नीस सौ उनासी में हरियाणा का 12वां जिला फरीदाबाद बनता है, ध्यान रखिएगा फरीदाबाद। अरे शेख फरीद, शेख फरीद अथवा बाबा फरीद की याद में, शेख फरीद अथवा बाबा फरीद की याद में जो शहर बसा है वही शहर फरीदाबाद है। शेख फरीद अथवा बाबा फरीद की याद में जो शहर बसा है वही शहर फरीदाबाद है। शेख फरीद अथवा बाबा फरीद की याद में जो शहर बसा है वो फरीदाबाद है। लेकिन ये फरीदाबाद किसके सपनों का शहर है? तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के सपनों का शहर है ये फरीदाबाद, जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के सपनों का शहर है। ये फरीदाबाद जो दोस्तों 2 अगस्त उन्नीस सौ उनासी के अंदर बना था, लेकिन ये फरीदाबाद जो शाहजहां के शासनकाल में बसाया गया था, जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के सपनों का शहर है। हरियाणा में औद्योगिक नगरी के नाम से, इंडस्ट्रियल सिटी के नाम से फरीदाबाद को जानते हैं। हरियाणा का सबसे क्षेत्रफल, सबसे कम क्षेत्रफल फरीदाबाद का है, सबसे ज्यादा जनसंख्या भी किसकी है? फरीदाबाद की है। प्यारे साथियों, बड़े ही जबरदस्त तरीके से हम पढ़ रहे हैं, उसके बाद में ये सारी चीजें आप याद रखिएगा। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में चार डिस्ट्रिक्ट एक साथ बनते हैं उन्नीस सौ नवासी के 10 साल बाद। उन्नीस सौ नवासी के 10 साल बाद 1 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि ये फरीदाबाद किससे अलग होकर बना है, फरीदाबाद जो डिस्ट्रिक्ट बना है ये कौन से जिलों से अलग होके बना है। तो प्यारे साथियों, जो फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट बना है ना, फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट ये किससे अलग होके बना है? गुरुग्राम से अलग होके बना है। और फरीदाबाद के 10 साल बाद 1 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को चार डिस्ट्रिक्ट बनते हैं अपने पास में, जिसमें अपने पास में एक डिस्ट्रिक्ट नाम आता है यमुनानगर, यमुनानगर। एक डिस्ट्रिक्ट अपने पास में नाम आता है पानीपत, एक डिस्ट्रिक्ट अपने पास में नाम आता है कैथल और एक डिस्ट्रिक्ट अपने पास में नाम आता है रेवाड़ी। ये चार के चार जो जिले हैं ना, ये चार के चार जिले ये कब बने थे? 1 नवंबर उन्नीस सौ नवासी के अंदर बने थे। अरे यमुना नदी के ऊपर, यमुना नदी के किनारे स्थित होने के कारण इसका नाम यमुनानगर पड़ा है। पुराना नाम देखें तो इस यमुनानगर का पुराना नाम दोस्तों अब्दुल्लापुर है, अब्दुल्लापुर। यमुनानगर का पुराना नाम अब्दुल्लापुर है। और उपनाम देखा जाए तो पेपर सिटी के नाम से, उपनाम देखा जाए तो पेपर सिटी और मछियारों के स्वर्ग के नाम से जानते हैं। यमुनानगर जो यमुना नदी के किनारे स्थित है, जिसके कारण इसका नाम यमुनानगर पड़ा है। पुराना नाम का जिक्र किया जाए तो पुराना नाम अब्दुल्लापुर है और उपनाम का जिक्र किया जाए तो पेपर सिटी, मछियारों के स्वर्ग के नाम से यमुनानगर को जानते हैं। उसके बाद में पानीपत एक महाभारत कालीन गांव है और जिसे पानप्रस्थ के नाम से भी जानते हैं, पानप्रस्थ के नाम से। पाणिनि ऋषि की याद में जो शहर बसा है, पाणिनि ऋषि की याद में वही शहर पानीपत के नाम से जाना जाता है। पुराना नाम का जिक्र किया जाए तो पानप्रस्थ इसका पुराना नाम है, जो एक महाभारत कालीन ग्राम है। उपनाम का जिक्र किया जाए तो पेट्रोकेमिकल हब के नाम से, पेट्रोकेमिकल हब के नाम से जानते हैं किसको, तो आप बताएंगे पानीपत को पानप्रस्थ। ध्यान रखना, बुनकर नगरी के नाम से भी जानते हैं पानीपत को, बुनकर नगरी के नाम से पानीपत को। उसके बाद में नाम आता है कैथल। हनुमान जी की जन्म स्थली के रूप में दोस्तों जाना जाता है कैथल को।
और हरियाणा की छोटी काशी, हरियाणा की छोटी काशी के नाम से भी जानते हैं किसको, तो आप बताएंगे कैथल को। हरियाणा के अंदर नवग्रह कुंड पड़ते हैं कैथल में, नवग्रह कुंड, और नवग्रह कुंड की स्थापना भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर के हाथों करवाई थी। और जब नवग्रह कुंड बना कैथल में, उसी के कारण ही हरियाणा की छोटी काशी कहा जाता है कैथल को। अरे रेवाड़ी, रेवती के नाम पर बसा है रेवाड़ी। रेवती जो भगवान बलराम था, भगवान बलराम जो भगवान श्री कृष्ण का बड़ा भाई था, भगवान बलराम की पत्नी का नाम था रेवती, और उसी रेवती के नाम पर दोस्तों बसा है रेवाड़ी। पुराना नाम किस क्या है? रेवावाड़ी, और किस नाम से भी जानते हैं? सैनिकों के घर के नाम से भी रेवाड़ी को जानते हैं, वीर भूमि के नाम से भी रेवाड़ी को जानते हैं, ध्यान रखिएगा। तो यमुनानगर, पानीपत, कैथल और रेवाड़ी, यमुनानगर, पानीपत, कैथल और रेवाड़ी चारों डिस्ट्रिक्ट दोस्तों एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी में बने थे। यमुनानगर किससे अलग होके बना था? तो आप बता देना अंबाला से अलग होके बना था। पानीपत किससे अलग होके बना था? तो आप बताएंगे दोस्तों करनाल से अलग होके बना था। कैथल किससे अलग होके बना था? तो आप बताएंगे दोस्तों कुरुक्षेत्र से अलग होके बना था। और रेवाड़ी किससे अलग होके बना था? तो दोस्तों आप बता देना गुरुग्राम से अलग होके बना था। रेवाड़ी किससे अलग हुआ? गुरुग्राम से। कैथल किससे अलग हुआ? कुरुक्षेत्र से। पानीपत किससे अलग हुआ? करनाल से। और यमुनानगर किससे अलग हुआ? अंबाला से। लेकिन ये सारे डिस्ट्रिक्ट एक नवंबर उन्नीस सौ, सॉरी, एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी में बने थे। लेकिन कुछ समय के बाद पानीपत डिस्ट्रिक्ट को रद्द कर दिया जाता है और पानीपत डिस्ट्रिक्ट कैंसिल हुआ था, रद्द हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में, और पानीपत दूसरी बार डिस्ट्रिक्ट बना था उन्नीस सौ बानवे के अंदर। पानीपत डिस्ट्रिक्ट रद्द हो गया उन्नीस सौ इक्यानवे में और पानीपत डिस्ट्रिक्ट दोबारा बना उन्नीस सौ बानवे के अंदर। बड़े शानदार तरीके से ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। और यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लग रही है तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर भी करना, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते चलना, ठीक है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, उसके बाद में अपने पास में नाम आता है दोस्तों पंचकुला। पंचकुला, पंचकुला कब बना था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पिचानवे के अंदर बना था। बहुत शानदार क्वेश्चन है। किससे अलग होके बना था? तो दोस्तों आप बता देना पंचकुला अंबाला से अलग होके बना था। पंचकुला पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पिचानवे में बना था। पंचकुला किससे अलग होके बना था? अंबाला से अलग होके बना था। हरियाणा का सबसे उत्तरी जिला, हरियाणा का सबसे उत्तरी जिला मतलब हरियाणा का सबसे नॉर्थ में जो डिस्ट्रिक्ट स्थित है उसका नाम पंचकुला है। ये पंचकुला जिसमें पांच कूप अथवा झरने होने के कारण, पांच कूप अथवा झरने होने के कारण इसका नाम पड़ा है पंचकुला।
इस पंचकुला को नैनो नॉलेज सिटी के नाम से, नैनो नॉलेज सिटी के नाम से और सैटेलाइट शहर के नाम से, सैटेलाइट शहर के नाम से भी जानते हैं। बहुत शानदार क्वेश्चन है ये। पंचकुला दोस्तों 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे में अंबाला से अलग होता है। पंचकुला जिसे नैनो नॉलेज सिटी के नाम से, सैटेलाइट शहर के नाम से जानते हैं। पंचकुला जिसका नाम पंचकुला पांच कूप अथवा झरने होने के कारण इसका नाम पंचकुला पड़ा है। इस पंचकुला के बाद में दोस्तों अपने पास में एक डिस्ट्रिक्ट आता है फतेहाबाद, फतेहाबाद, और इसी फतेहाबाद के साथ में एक डिस्ट्रिक्ट आता है झज्जर। दोनों डिस्ट्रिक्ट साथ बने थे और कब बने थे तो आप बता देना दोस्तों 15 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर बने थे। 15 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर दो डिस्ट्रिक्ट बने थे। एक डिस्ट्रिक्ट जिसका नाम फतेहाबाद था, एक डिस्ट्रिक्ट जिसका नाम क्या था तो आप बता देना झज्जर, जिसका नाम हुआ करता था फतेहाबाद और दोस्तों झज्जर 15 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे में। अरे फतेहाबाद जो फिरोज शाह तुगलक ने अपने बेटे फतेह खां की याद में बसाया था। फतेहाबाद जो फिरोज शाह तुगलक ने अपने बेटे फतेह खां की याद में चौदहवीं शताब्दी में तेरह सौ बावन में बसाया था। ध्यान रखिएगा, हरियाणा की पिंक सिटी के नाम से, हरियाणा की गुलाबी नगरी के नाम से और हरियाणा में महलों की नगरी के नाम से, तू महलों की राजकुमारी मैं सिर्फ लंगोटे वाला हूं, है बड़ा भयंकर गाना है, सुनना। महलों की नगरी के नाम से और पिंक सिटी गुलाबी नगरी के नाम से किसे जानते हैं तो दोस्तों आप बताएंगे फतेहाबाद। और ये फतेहाबाद दोस्तों किससे अलग होके बना है तो आप बताएंगे हिसार से अलग होके बना है, हिसार से अलग होके बना। उसके बाद में नाम आता है दोस्तों झज्जर का। छज्जू जाट के नाम पर, छज्जू जाट के नाम पर जो शहर बसा है ना, छज्जू जाट के नाम पर, वो शहर कौन सा है तो छज्जू जाट के नाम पर जो शहर बसाया गया है वो झज्जर है, झज्जर। छज्जू जाट के नाम पर जो शहर बसा है वो झज्जर है। और ये झज्जर जो रोहतक से अलग होकर बना है, ध्यान रखिएगा, ये झज्जर जिसे शहीदों का शहर कहते हैं, शहीदों के शहर के नाम से किसे जानते हैं तो दोस्तों आप बताएंगे झज्जर को। झज्जर किससे अलग होके बना है? रोहतक से अलग होके बना है। और झज्जर और फतेहाबाद दोनों डिस्ट्रिक्ट एक साथ बने थे, 15 जुलाई उन्नीस सौ सतानवे के अंदर बने थे। प्यारे साथियों नोट कर लीजिए, नोट नहीं किए तो वीडियो को बैक करके आप लिख लीजिए, वीडियो को पीछे करके बैक करके आप लिख लीजिए। उसके बाद में अपने पास में नाम आता है दोस्तों, एक डिस्ट्रिक्ट है जिसे वर्तमान में आप मेवात अथवा नुहू के नाम से भी जानते हैं। ये मेवात अथवा नुहू कब बना था? 4 4 5 में बना था। कहने का मतलब मेवात अथवा नुहू 4 अप्रैल 2005 में बना था, लेकिन उस समय इसका नाम सत्यमेवपुरम था। और ऐसा बताया जाता है कि जब मेवात डिस्ट्रिक्ट बना था उस समय हरियाणा में सरकार इनेलो की थी, तो इनेलो की सरकार ने इसका नाम सत्यमेवपुरम रखा था। कुछ ही समय के बाद में सरकार कांग्रेस की अथवा भूपेंद्र सिंह हुड्डा की आती है और वो कांग्रेस अथवा भूपेंद्र सिंह हुड्डा हुड्डा इसका नाम बदलकर मेवात कर देता है। उसका लगभग वक्त बीतता है, लगभग पाँच दस साल का वक्त बीतता है और सरकार बीजेपी की आती है और इस मेवात का नाम बदलकर क्या कर दिया जाता है, नूह। और नूह कब बना था दोस्तों? चार चार पाँच में, जिसका पुराना नाम क्या है, सत्यमेवपुरम है। उसके बाद में हरियाणा का सेकंड लास्ट डिस्ट्रिक्ट मतलब इक्कीसवां जिला, हरियाणा का इक्कीसवां जिला पलवल बनता है। और पलवल दोस्तों कब बना था? पंद्रह अगस्त दो हज़ार आठ में पलवल बना था। पलवल कब बना था तो आप बता देना पंद्रह अगस्त दो हज़ार आठ में। पलवल जिसका पुराना नाम क्या है तो आप बताएंगे अपलवा, जिसका पुराना नाम है। पलवल जिसका पुराना नाम क्या है तो आप बताएंगे अपलवा, जिसका वर्णन आईने ए अकबरी पुस्तक में भी मिलता है, जिसका वर्णन आईने अकबरी पुस्तक में भी मिलता है। लेकिन ध्यान रखिएगा पलवल जो है ये पलवल इक्कीसवां जिला बना था, पंद्रह अगस्त दो हज़ार आठ के अंदर बना था। और उसके बाद में दोस्तों अपने पास में हरियाणा का लास्ट डिस्ट्रिक्ट आता है, हरियाणा का बाईसवां जिला आता है जिसका नाम चरखी दादरी है। जिसका नाम क्या है दोस्तों? चरखी दादरी। एक्चुअल में ये जो मेवात है ये मेवात किससे अलग होके बना था तो आप बता देना, झज्जर बता दिया ना, मेवात किससे अलग होके बना था तो दोस्तों आप बता देना मेवात फरीदाबाद से अलग होके बना है, फरीदाबाद से, ध्यान रखना। और पलवल पंद्रह अगस्त दो हज़ार आठ में बना था, ये भी किससे अलग होके बना है तो आप बता देना फरीदाबाद। फरीदाबाद और गुरुग्राम के कुछ गांवों को मिला के बना है मेवात। और ध्यान रखिएगा पलवल जो पंद्रह अगस्त दो हज़ार आठ में बना है ये फरीदाबाद से अलग होकर बना है। और उसके बाद में नाम आता चरखी दादरी। ये चरखी दादरी किससे अलग होके बना है? भिवानी से। और भिवानी किससे अलग होके बना है तो आप बताएंगे दोस्तों हिसार से अलग होके बना है, हिसार से। तो भाई भिवानी जो जिला है ना, भिवानी, भिवानी डिस्ट्रिक्ट, इस भिवानी जिले के अंदर दो हज़ार सोलह में अठारह सितंबर दो हज़ार सोलह के अंदर एक रैली का आयोजन किया गया था। उस रैली में मुख्य अतिथि के तौर पर हरियाणा के तत्कालीन मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर पहुंचे थे। तो जैसे ही उस रैली में मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री पहुंचे तो उन्होंने घोषणा कर दी कि भिवानी से एक अलग जिला बनेगा जिसका नाम चरखी दादरी होगा। और चरखी दादरी को जिला बनाने की घोषणा अठारह सितंबर दो हज़ार सोलह में हुई थी। चरखी दादरी को जिला बनाने की घोषणा अठारह सितंबर दो हज़ार सोलह में की गई थी। इसे कैबिनेट की मंजूरी, इसे कैबिनेट की मंजूरी अठारह अक्टूबर, अठारह अक्टूबर दो हज़ार सोलह में मिली थी।
और चरखी दादरी पूर्ण रूप से जिला बना था तो आप बता देना 1 दिसंबर 2016 में। काफ़ी बुकों के अंदर 4 दिसंबर भी मिलता है। तो चरखी दादरी पूर्ण रूप से जिला बना 1 दिसंबर 2016 में, जिसको कैबिनेट की मंजूरी कब मिली तो आप बताएंगे 18 अक्टूबर 2016 में। तो आज दोस्तों हरियाणा के अंदर 22 ज़िले हैं। कभी भविष्य में कोई और जिला बनेगा तो मैं ज़रूर आपसे बताऊंगा। लेकिन आज दोस्तों हरियाणा में 2 पुलिस ज़िले हैं, एक पुलिस ज़िला जिसका नाम मानेसर है और एक पुलिस ज़िला जिसका नाम हांसी है। तो प्यारे साथियों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करना। आप अपने दोस्तों से बोलना कि यदि वो HSSC की हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तैयारी करना चाहते हैं या हरियाणा के अंदर किसी भी भर्ती का या किसी भी सरकारी नौकरी का टेस्ट देना चाहते हैं तो वो हमारे साथ में जुड़े और सबसे शानदार, सबसे बेहतरीन तरीके से हमारे साथ में पढ़े। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय हरियाणा। मेरे साथ में बने रहना, बहुत जल्द मिलेंगे आपको नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।